एक प्रोफेसर को अपने उपर लगे हो एक दाग की वज़े से एक चोटे से टाउन में आना पड़ता है वहाँ पर एक अपसेस्यू अफेर की वज़े से उसकी पूरी लाइफ बरबाद होके आज के हमारी मुवी में लव, रिवेंज, सालवेशन इस सब कुछ चीज़े है तो अन तक इस वीडियो को ज़रू देखना आज मैं आपको 2014 की स्कारलेट इनोसंस एक कोरियन थ्रिलर मुवी एक्स्प्रेन करने वाला हूँ अगर आपको वीडियो अच रखता है तो प्लीज इससे लाइक और कमेंट ज़रू कर देज़ेगा बिना किस देरी के एक्स्प्रेनेशन स्टार्ट करते है मुवी स्टार्ट होती है और हमारा मेन केरेक्टर हमसे इंट्रोडियोस होता है इसका नामे हक हक एक्चुल में सियोल के एक बड़ी सी उनियोसिटी में प्रोफिसर था वहाबर उस पर इलजाम लगा एक स्टूडन के साथ हो इंटिमेट हुआ इसी वज़े से उसे छोड़ी से गाव में ट्रांस्परेट कर दिया जाता है वह हमसे जाता है कि इस टाउन में वह इंस्परेशन ढूडने की कोशिश करेगा वह एक राइटर है और अपनी बुक कंप्लीट करना चाहता है जब वह इस टाउन में आया तो कहता है मेरी सारी इंस्परेशन चली गए क्योंकि टाउन बहुत ही डल है यही पर बस्टाउप पर वेट करते हुए वह हमारी और एक मेन क्यारेक्टर से मिलता है इसका नाम है चंगी तो उससे कहती है मैंने इस गाव में किसी को भी सूट में नहीं देखा कहे कर हो चली गई इसके बाद जब वो क्लास्टरूम में आया तो वहाँ सब और लोग थे नौवेल लिखते कैसे है इसके बारे में हाक उन्हें पढ़ाने वाला था वो गहते हैं और लोग कोई भी नौवेल लिखनी सकते आप सब को दिल से यंग होना पड़ेगा सब बुड़े लोग कहते हैं कि इस उम्र में कोई मिलीगी नहीं पर आयड़ा बहुत अच्छा है इसके बाद हमें चंगी और उसकी मदर दिखाये जाते हैं यह तो नौके लिए हैं तो एक दुसरे का खैल रखते हैं बिनर के वक्त यह दोनों डिसकेस कर रहे थे चंगी गहती हैं कि इस टाउन का रिकंस्ट्रक्शन होने वाला है एक घर सेल करकर उन्हें थोड़े से पैसे मिल जाएंगे उसके बाद उस योल जा सकते हैं अपने नई लाइफ स्टार्ट कर सकते हैं मदर गहती हैं कि तुम्हारी शादी भी हो जानी चाहिए तुम किसे अच्छे लड़के को ढूंडो उसके साथ शादी कर लो मदर का एक ही सपना था चंगी की जल से जल शादी हो जाए वो उससे कहती हैं कि अच्छा सा लड़का ढूंडो उसे जल से शादी कर लो मदर एक लड़के को जानती थी तो उसके साथ ब्लाइंडेट भी उसने फिक्स कर दी है चंगी एक पार्क में काम करती थी जहाँ पर रोललर कोस्टर वेखिरा होते है हाँ सब कुछ देखते देखते है वो आपर पहुँच गया था वो उससे कहती है कि तुम बहुत ही अजीव हो अकेले सूट में राइड करने के लिए आया हुए हो हाँ कहता है कि मैं राइड करने के लिए ने आया मेरा यहाँ पास ही लिट्रेचर का क्लास है चंगी लिट्रेचर में बहुत ही इंट्रेस्टेड है तो नेक सिन में डारेकली हाग की क्लास में वो भी एडमिशन ले लेती है लिटरिचर से ज़्यादा वो हाग में भी इंटरेस्टेड थी आज क्लास के बाद सब स्टूडेंट्स अगरा मिलकर डिनर कर रहे थे यहावर एक ओल्ड मैन चंगी से बुशता है तुम्हारी ब्लाइंड डेट केसी थी चंगी नहीं चाहती थी इसके बारे में हाग को कुछ भी पता चले यहावर अनकमफर्टेबल होकर पहार निकल जाती है उसके पीछे हाग भी आया चंगी का घर दूर था पर वो भी हाग के पीछे पीछे आती है हाग एक होटल तक गया यहावर वो अगेल आई ड्रिंक और डिनर करता है चंगी यह सब देख रहे थी रात में उससे सबने आए यह वो और हाग यह दोलों रोलर कोस्टर पर है अगली दिन हाग फिर से चंगी को उसके काम पर मिलने के लिए आया चंगी कहती है कि यह टाउन बहुत ही जादा बोरिंग है यह डेमोलिश होने के बाद मैं यहाँ से चली जाओंगी हाग ने का अगर ऊओर हो रहा है तो कुछ इंडरेस्टिंग शीज़े ट्राई करो चंगी बुच्ती कि यहाँ कर सकते है हाग कहता है मैं इतना इंडरेस्टिंग नहीं उसने बोटल निकाले और ट्रिंग कह रहा था चंगी कहती कि मुझे भी ट्राई करना है पर ये बहुत ही कड़वी अलकॉल थी हाग ने कहा कि तुम ड्रिंग नहीं कर सकती चंगी कहती कि आफकोर्स कर सकती हो राब में फिर ये दोनों ड्रिंग करने के लिए आए वो हाग से बुछती है तुम इस टाउन में आई क्यो हाग कहता है कि गलत फहमी हुई थी इसी वज़े से मुझे यहाँ पर भेज दिया गया है चंगी ने इस पर भिलिव किया हाग को एबात अच्छी लगती है यही पर हाग को उसकी डॉर्टर को कॉल आ जाता है उसकी डॉर्टर उसे घर बुला रही थी हाग में जो इलजाम लगे थे इसके वज़े से उसमें और उसकी वाइफ में जगड़ा हो चुका है एक दूसरे से बात नहीं करें तो इसी वज़े से हाग घर पर नहीं गया था आज रात वो डॉर्टर को कहता है यह मैं आ जाओंगा वो बस में तो चड़ा पर नीची उतर गया वो चंगी से यहता है अगर मैं ऐसे ही घर गया तो फिर से मेरी वाइफ के साथ मेरा जगड़ा हो जाएगा इसके बाद चंगी भी हाग के साथ उसके घर पर आई यह दोनों इंटिमेट हो जाते है अगरी रात यह दोनों चंगी जिस पार्क में काम करती है उसी पार्क में पहुँच गए इन्होंने फेरिस्विल स्टार्ट किया और उसमें इंटिमेट हो जाते है इस पार्क के गार्ड ने यह सब देख लिया था यह एक छोटा डाउन है तो सब को सब चीजे पता चल जाती है चंगी की मदर डेव थी तो कुछ भी सुन नहीं सकती थी पर सब लोग सिर्फ चंगी के बारे में बात कर रहे थे तो फाइनली लिफ्स पढ़कर उसे समझ में आ गया चंगी की मदर को बहुत बुरा लगता है चंगी और हाग ये दोनों एक साथ बहुत खुश थे ये दोनों अलग-अलग जगा पर घूमे एक शौप से होते होए चंगी को वहाग के शूज बहुत पसंद आए हाग उसे बता नीचलने देता और बाद में उसके लिए बाई कर लेता है उन्होंने आज चंगी का hand-drawn drawing भी निकाला रात में हाग ने चंगी को उसके शूज दिया इसके बाद ये दोनों intimate हो जाते है सुबा अने पर हाग को उसके friend का call आया वो कहता है तुमारे लिए good news है चंगी कहती है तुमारे friend को घर पर invite कर लो मैं उसके लिए खाना बनाती हूँ हाग कहता है कि हम दोनों सिर्फ drink करेंगे उसके बाद वो चला जाएगा हाग अपने friend से मिला तो friend कहता है तुमारे उपर सब कुछ blame चला जा चुका है उस लड़की ने admit किया कि उससे तुम पर crash था तुमने उसे मना कर दिया तो इसी वज़े से उसने जूट कहा था उसे फिर से सियोल में अपना job मिल चुका है इसी का celebration करते हुए friend और वो ये दोनों बहुत drunk हो गए रावत में चंगी डिनर वेगरा बनाती है पर वो घर पर ही नहीं आया हाग कॉल पर उसे कहता है तुम घर चली जाओ मेरे लिए वेट करने की जरूरत नहीं मौर्निंग में जब वो हाग से मिलने की लिए आये तो उसका सारा खाना ये बाहर पड़ा हुआ था हाग उसे कहता है कि हम में सियोल फेसे वापस जा रहा हूँ चंगी उसके साथ आज लंच करना चाहती थी पर वो इसके लिए भी मना कर देता है चंगी हाग को किसी भी हालत में छोड़ना नहीं चाहती वो एक्चुल में अब प्रिंग्नन भी थी हाग इस टाइप ये कोई भी रिस्पॉंसिविलिटी नहीं चाहता तो आब और्शन करने के लिए उसे भी हुस्पिटल में ले कर आता है इतना सारा ट्रवल देने के लिए उसने उसे सॉरी कहा आबर्शन के बाद बिना कुछ बताए हुए ही वो घर चला गया हाग के घर आने पर उसकी वाइफ उस्वर बहुत ही नारास थी हाग के जाने के बाद वो हमेशा बेड में ही पड़ी रहती है अपने आपका कोई भी खैल नहीं रखती है हाग ने उसे मेडिसिन दिये अपने बाहो में लिया कहा कि अपना तुम खैल रखा करो उसे भी बुरा लगता है वो कहती है, यह मुझे पता है कि तुम गलत आदमी नहीं, पर फिर भी कुछ गलत चीज़े तुम कर डालते हो, यह वाफ से एक अच्छी वाइप बनने का ट्राय करेगी, हुग ने चंगी से प्रॉमिस किया था, कि उसे मिलने के लिए वो वापस आएगा, और बहुत दिनों तक आया नहीं, तो चंगी डायक लिए उसकी उनियर्सिटी में ही आ जाती है, उसे यहाब और बात नहीं कर सकता, तो उसने कहा कि मैं तुम्हें मिलने के लिए आउंगा, पर यहाँ से चली जाओ, चंगी भी मान जाती है, हुग के फ्रेंड ने इस अब देख लिया था, व जात में चंगी मदर के लिए डिनर बना रही थी, तभी हाँ उसे मिलने के लिए आया, वो गैस ओन छोड़कर वैसे उसे मिलने के लिए चली गई, हाँ उसे थोड़े से पैसे दे देता है, वो उससे कहता है, इससे जादा में तुम्हारे लिए कुछ भी कर नहीं सकता, वो उसका पर्मनेंटली जौब जा सकता है वो चंगी को ऐसे ही छोड़ कर चला जाता है वो गिडगिड़ा रही थी पर वो मानता नहीं चंगी फ्लेम ओन करकर ही आई हुई थी तो उसके पूरे घर को आग लग गई हाग उसे रोकता है कि प्लीज अंदर मच जाओ पर अपनी मद दर के लिए वो अंदर चली जाती है हाग ने फायर डिपार्मेंट को कॉल कर दिया और वहां से वैसे ही चला जाता है हाज जब वो घर से निकला था तो उसकी वाइफ उस पर बहुत ही अपसेट थी उसने रात में खुद खुशी कर ली हाग कहता है मेरा पूरा वर्ल्ड उ वैसा ही अब भी रहा उसका एक बुक पब्लिश हुआ और उस सक्सेस्फुल बन जाता है अब इने सारे पैसे लेकर वो वाइल्ड जी रहा था कसीनोज में जाता था और बहुत मजे करता था आज कल एक रिपोर्टर के साथ भी उसका अफेयर चल रहा है रिपोर्टर और हा आज यहां मिले है यह एक डेट की तरह है इसी तरीके से चिपचिप कर मिलना रिपोर्टर को अच्छा नहीं लगता तो इस बात पर इनका जगड़ा हो गया उसे छोड़कर चली गई आज कल हाक को अपनी आइस को लेकर प्रॉलम आ रहे थे तो डॉक्टर के पास गया डॉ करने के लिए हाक रेडी नहीं था हमेशा हाक जीज जगा पर जुआ खिलना के लिए जाया करता था इसके बार में उसकी उनिविशिटी को पता चल गया वह इस तरीके से किसी भी इलीगल चीज से असोसियेटेड नहीं हो सकता तो इस वज़े से उनिविशिटी उसे सू कर देती है इसे फाइट करने में उसके सारे वैसे चले गए वह आट साल पहले जैसा था आज भी वैसाई है पर यह उसके डॉर्टर को अच्छा नहीं लगता वो उसे पूरी तरीके से इग्नोर करती है घर पर लोन की पेमेंट के लिए नोटीसेस आने लग गये डॉटर बु जान नहीं पाता चंगी अपने आपको द्योगी के नाम से इंट्रिडूस करती है उसने कहा कि मैं तुम्हारी नेवर हूँ मुझे तुम्हारा काम बहुत अच्छा लगता है चंगी और हाग की डॉटर एक दूसरे की अच्छी फ्रेंड्स बन चुकी थी वो डॉटर से कहत है तुम्हारे फादर बहुत अच्छे लिखते हैं उन्हें में बूक लिखने में हैल्प करूंगी हाग जो भी बोलता था जंगी डालती थी एक दिन वो इससे गहती है कि एक बहुत ही अच्छे से डॉक्टर को जानती हूं वहाँ पर जाकर हम चेकप करवा सकते हैं यह दो वहाँ पर में जीत सकता हूं मैरे ओपरेशन हो सकता है यह दोनों वहाँ गये और जीत भी रहे थे हाग को लगा आज आतों सब कुछ जीत सकता है पर अचनक से वह हारने लग गया सारे पैसे उसके भरवात हो गय अब उससे और भी लग रहा था कि जो पैसे लॉस्ट किया ह वो फिर से वापस मिलने चाहिए उसने इस क्लब की गुंडे से बहुत ज़्यादा इंट्रेस रेट पर कुछ पैसे बोरो कर लिये यह सारे वैसे भी हार जाता है नेकसिन में चंगी और हाक की डॉटर बात कर रहे थे वो कहती है इस तरीके से होनी चाहिए वैसे तुम सब कुछ हो स्वीट हो टिंडर हो पर उसे चंगी के बारे में कुछ गलत लगता है वो नहीं चाहती कि चंगी उसकी मदर बने इस बात से इनने कुछ भी फरक नहीं पढ़ने वाला एक दिन चंगी और हाक ये दोनों इंटिमेट हो जाते है इन्हें इंटिमेट होता हाक की डॉटर ने देख लिया था जिस गुंडों से हाक ने पैसे लिये थे उसके घर पर आने लग गए वो उसे ब्लैकमेल कर रहे थे उन्होंने कहा कि अगर तुमने पैसे जल्दी वापस नहीं किये तुमारी डॉटर को हम उठवा लेंगे हाक के डॉटर के सारे फोटो घर पर रख कर गए यह जब डॉटर देखती है तो बहुत ही डर गई थी और भी थोड़े दिन गुजर गए हाक कुछ भी पे नहीं कर पाए फिर से गुंडों उसके पास आए और उसे बहु कोई भी ऑप्शन नहीं उन्होंने उसे पैसे दे दिये और हाक की डॉटर को लेकर चले के हाक को बहुत बुरा लगता हाक की डॉटर को जो भोश आया तो डारेक्टली अलग कंट्री में थी यह गुंड़ा उसे यह ता है तुम्हारे फादर ने हमें तुम्हें सेल कर दिय वैसे तो चाहते नहीं थे पर अपनी आखों के लिए उन्हें करना पड़ा हाक ने जब यह सब पैसे चंगी को दिखाय तो कहती है कि बहुत ही कम है इसे बहुत जादा पैसे लगने वाले हैं हाक का आय ओपरेशन अभी भी हो नहीं सकता इसके बाद मुवी में 6 मन्स चले जाते हैं आज कल चंगी हाक का ख्याल रख रही है हाक कुछ देख नहीं सकता तो चंगी अगर हैप नहीं करेगी तो कुछ भी कर नहीं पाईगा चंगी उसे बात दे रही थी तो उसने गा तुमने मुझे बरबात कर दिया मेरी डॉटर को मार डाला तुमारी वज़े से मेर शक तो आया था पर उसने इसने इंग्नोर कर दिया चंगी ने का कि उसी दिन मैंने डिसाइड कर लिया था कि मुझे जो दगलीफ हुए एक दगलीफ में तुम्हें विदूंगी जो भी हाक के साथ हुआ उसका ब्लाइंड होना इसके पीछे चंगी थी जो गुंडा हाक की बाद भी हाक चंगी को कुछ भी करनी पाया हाक के सामने ही चंगी हाक के डॉक्टर को घर लेकर आती है उसके साथ इंडिमेट हो जाती है हाक बहुत ही डिस्टाब हो चुका था तो बहुत सारी बाते हो लिखता है चंगी उसे गहती है तुम्हारी आग जाने के बाद भी त मिली थी उसने उसे बहुत सारे पैसे दिये इसी वज़े से वो फ्री हो चुकी है अक की डॉटर का आना कि चंगी को अच्छा नहीं लगा वो फिर से गुंड़े को कौल लगाती है पर गुंड़ा कहता है उसने जो भी सब पैसे लिये थे सारे वापस कर दिये है अब वो तु तुम्हारी वज़े से मुझे भी बहुती दकलिफ उठानी पड़ी है वो अब उससे बदला लेगी डॉटर ने हाक से कहा कि आपकी अब में सरजरी करवाओंगी हाक को अब इन डॉटर से मिलकर बहुत अच्छा लगा था इस सारी बात वो चंगी से करता है उसने जो भी कि इन सब चीजों के लिए स्वारी कहा कहता है मेरे आख वापस आने के बाद मैं फिर से भूग लिखूंगा तुम्हारा अच्छे से खयाल रखूंगा चंगी कहती है कि तुम इतनी अच्छी बाते मत करो तुम्हें सूट नहीं करती वो रोने लग गई थी तब भी चंगी का हाखे निकाल कर उन्होंने हाख को दे दी यहाख की डॉटर का बदला था मूवी के लास सीन में हम देखते हैं कि हाख अब सब कुछ देख सकता है और चंगी अंधी बन चुकी है हाख उसे पाक में लेकर आया था उसने कहा कि मैं तुम्हारा खैल रखूंगा उसने उसे भूगत ना पढ़ता है उसकी आखे चलीगी हाख ने जो भी किया था जिंदा होकर ही उसे सब कुछ सफर करना पड़ा अपनी बेटी उससे दूर चलीगी उसकी वाइफ की डेथ हो गई अब वो चंगी के साथ तो रहेगा पर एक गिल्ट में हमेशा उसका खैल रखते तो प्लीज इस चानल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल नोटिवेशन आइकोन दाने मत भूलेगा हम विर से मिलेंगे और एक निमूई के साथ तब तक लिए थैंक्यू और आप अपने आपका खैल रखे है